हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल Exam365Junction में। उम्मीद है आप सब ठीक होंगे और आपकी तैयारी भी अच्छी चल रही होगी। आज का जो हमारा यह वीडियो है वो संबंधित है उत्तर प्रदेश विशेष से। उत्तर प्रदेश में होने वाली जितनी भी परीक्षाएँ हैं उन सब में उत्तर प्रदेश से संबंधित प्रश्न आते हैं, तो उसी को देखते हुए मैं यह वीडियो लेके आया हूँ। उत्तर प्रदेश से संबंधित जितने भी महत्वपूर्ण प्रश्न बन सकते थे उन सबको विद फिगर में लेके आया हूँ, जिससे कि आपको इसको समझने में थोड़ा आसानी हो। तो आइए देखते हैं। सर्वप्रथम देखते हैं उत्तर प्रदेश का भूगोल। इसके बारे में, इससे जो उत्तर प्रदेश के भूगोल से संबंधित जो भी प्रश्न बन सकते हैं वो देखते हैं। आगे बढ़ने से पहले जो भी मित्र हमारे चैनल पर नए हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें, जिससे आपको आगे आने वाले सारे वीडियो और अपडेट्स मिलती रहें। सर्वप्रथम देखते हैं उत्तर प्रदेश के साथ कितने राज्यों की सीमाएँ लगती हैं। उत्तर प्रदेश की सीमा के साथ कितने राज्यों की सीमाएँ जो हैं वो लगती हैं। तो इसमें क्या है, आठ राज्यों की सीमाएँ लगती हैं। बिहार है, झारखंड है, छत्तीसगढ़ है, मध्य प्रदेश है, राजस्थान है, हरियाणा है, हिमाचल प्रदेश है और उत्तराखंड है। कौन कौन से हैं? बिहार, झारखंड, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, राजस्थान, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड। एक केंद्र शासित प्रदेश है दिल्ली और एक देश नेपाल। ठीक, कितने राज्यों की सीमाएँ लगती हैं? आठ राज्यों की, बिहार, झारखंड, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, राजस्थान, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड। आठ राज्यों की सीमाएँ लगती हैं, बिहार, झारखंड, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, उत्तराखंड। ठीक, और एक केंद्र शासित और एक अंतर्राष्ट्रीय सीमा है <clears throat> जो कि नेपाल की है। ये आपका हिमाचल प्रदेश हो गया, उत्तराखंड हो गया, उत्तर प्रदेश हो गया, बिहार हो गया, झारखंड, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश और राजस्थान, दिल्ली केंद्र शासित प्रदेश, ये जो आपको बीच में रेड रेड दिख रहा है, और ये बाकी ये नेपाल की सीमा है, यहाँ पे ये नेपाल की सीमा है। <clears throat> आगे देखते हैं उत्तर प्रदेश में कुल जिलों की संख्या। उत्तर प्रदेश में वर्तमान में कुल जिलों की संख्या जो है वो 75 है, 75 है। उत्तर प्रदेश की राजधानी क्या है? उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ है। उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा जिला कौन सा है? लखीमपुर खीरी है। कुल कितने जिले हैं? 75 जिले। उत्तर प्रदेश की राजधानी क्या है? लखनऊ है। उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा जिला कौन सा है? लखीमपुर खीरी, क्षेत्रफल की दृष्टि से। उत्तर प्रदेश का सबसे छोटा जिला कौन सा है? भदोही, संत रविदास नगर।
आगे देखते हैं, क्षेत्रफल के दृष्टिकोण से उत्तर प्रदेश भारत का चौथा सबसे बड़ा राज्य है। क्षेत्रफल की दृष्टि से अगर उत्तर प्रदेश की बात करें तो ये चौथा सबसे बड़ा राज्य है। पहला आपका राजस्थान है, दूसरा मध्य प्रदेश है, तीसरा महाराष्ट्र है और चौथा उत्तर प्रदेश है। कौन कौन सा? पहला राजस्थान, दूसरा मध्य प्रदेश, तीसरा महाराष्ट्र और चौथा उत्तर प्रदेश। फर्स्ट, सेकेंड, थर्ड और फोर्थ। अगला है उत्तर प्रदेश की जलवायु उष्णकटिबंधीय मानसूनी होती है। उत्तर प्रदेश की जलवायु क्या है? उष्णकटिबंधीय मानसूनी जलवायु है। औसत तापमान क्या होता है? जनवरी तीन से चार डिग्री सेल्सियस और मई से जून में क्या होता है? तैंतालीस से मैक्सिमम जो होता है वो फोर्टी थ्री से फोर्टी फाइव डिग्री सेल्सियस होता है। Minimum three to four, maximum forty three to forty five degree Celsius. अगला, पूर्व में वर्षा ज़्यादा और उत्तर पश्चिम की तरफ धीरे धीरे कम होती जाती है, मतलब पूर्वी भागों में सर्वाधिक वर्षा होती है। सर्वाधिक वर्षा वैसे गोरखपुर में होती है और सबसे कम जैसे जैसे पश्चिम जिले को जाते हैं वहाँ पे सबसे कम वर्षा होती है। सबसे कम वर्षा जो है वो मथुरा में होती है। गंगा, यमुना, गोमती, घाघरा, शारदा, राप्ती आदि उत्तर प्रदेश की प्रमुख नदियाँ हैं। गंगा है, गोमती है, घाघरा है, शारदा है, राप्ती है, ये प्रमुख नदियाँ हैं। अब देखते हैं उत्तर प्रदेश का इतिहास को कुछ संक्षिप्त देख लेते हैं, जो important facts हैं, इंपॉर्टेंट डेट्स हैं उनके बारे में। हिंदू धर्म के देवता श्री राम और श्री कृष्ण की जन्मस्थली जो है वो उत्तर प्रदेश में स्थित है। श्री राम की जन्मस्थली अयोध्या है और श्री कृष्ण की जन्मस्थली जो है वो मथुरा में है। वैदिक सभ्यता की जन्मस्थली भी है उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश का पुनर्गठन और नाम परिवर्तन देख लेते हैं। 1834 में इसका नाम जो था आगरा प्रेसिडेंसी था। 1836 में उत्तरी पश्चिमी प्रांत हुआ। अठारह में अवध हुआ। 1902 में आगरा और अवध का संयुक्त प्रांत हुआ। 1921 में ब्रिटिश भारत का संयुक्त प्रांत हुआ। जनवरी 1950 उत्तर प्रदेश, जनवरी 1950 में इसका नाम जो है वो उत्तर प्रदेश हो गया है और 9 नवंबर 2000 को उत्तराखंड का निर्माण हुआ है। उत्तर प्रदेश से कुछ जिलों को काट कर नए राज्य, नया राज्य बनाया गया है, उसका नाम उत्तराखंड है। उत्तर प्रदेश का राजकीय प्रतीक देख लेते हैं। राजकीय पशु क्या है? बारहसिंगा है। राजकीय पक्षी क्या है? सारस है। राजकीय पुष्प क्या है? पलाश है। और राजकीय वृक्ष जो है वो अशोक है। राजकीय पशु क्या है? बारहसिंगा है। राजकीय पक्षी सारस, राजकीय पुष्प पलाश, राजकीय वृक्ष अशोक।
उत्तर प्रदेश का राजकीय प्रतीक देख लेते हैं। राजकीय पशु बारहसिंघा, राजकीय पक्षी सारस, राजकीय पुष्प पलास, राजकीय वृक्ष अशोक, राजकीय मुहर रोहू और धनुष, राजकीय खेल क्या है? हॉकी है। राजकीय नृत्य जो है वो कथक है। उत्तर प्रदेश की राज व्यवस्था पे आ जाते हैं तो मुख्यमंत्री वर्तमान में कौन है? योगी आदित्यनाथ हैं। राज्यपाल कौन है? राम नाईक हैं। विधानसभा में सीटें कितनी हैं? 400, मैक्सिमम 404 हो सकती हैं, 403 जो है वो निर्वाचित होती हैं और एक जो है वो एंग्लो इंडियन हो सकते हैं। विधान परिषद में कितनी सीटें हैं? 100 सीटें हैं। उच्चतम न्यायालय कहाँ है? इलाहाबाद में स्थित है। लोकसभा की कितनी सीटें हैं वर्तमान में? 80 सीटें हैं और राज्यसभा की जो है वो इकतीस, थर्टी वन सीटें हैं। ठीक, मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ, राज्यपाल राम नाईक, विधानसभा 403 प्लस वन, विधान परिषद 100, उच्च न्यायालय इलाहाबाद, लोकसभा 80 और राज्यसभा जो है वो थर्टी वन, इकतीस। अगला प्रश्न है उत्तर प्रदेश की। अब नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट टॉपिक जो है वो जनगणना से संबंधित है। वैसे विस्तार से मैंने एक वीडियो उत्तर प्रदेश की जनगणना के बारे में पूरा डिटेल में दिया है, उसको आप लोग अगर एक बार देख लेंगे तो उत्तर प्रदेश से संबंधित जनगणना से संबंधित जो भी प्रश्न है वो आपके सारे के सारे बन जाएंगे। अब देखते हैं इसमें संक्षिप्त में जनसंख्या ninety, nineteen point nine eight crore है, 19.98 करोड़, ये 16.62% है, 16.62% है, ये पूरी कुल जनसंख्या का sixty, sixteen point six two percent है और जो टोटल पॉपुलेशन है वो 19.98, उन्नीस दशमलव नौ आठ करोड़ है। वृद्धि दर कितनी है? बीस दशमलव दो तीन प्रतिशत है। लिंगानुपात कितना है? 912 है। बाल लिंगानुपात जो है वो 902 है। जनसंख्या घनत्व जो है वो आठ सौ उनतीस है। साक्षरता सड़सठ दशमलव सात आठ है। पुरुष साक्षरता सतहत्तर दशमलव दो आठ है। महिला साक्षरता सत्तावन दशमलव एक आठ है और शहरी जनसंख्या जो है वो सतहत्तर दशमलव सात तीन प्रतिशत है। शहरी जनसंख्या की साक्षरता है, शहरी जनसंख्या की जो साक्षरता है वो सतहत्तर दशमलव सात तीन प्रतिशत है। ग्रामीण जनसंख्या की जो साक्षरता है वो बाईस दशमलव दो सात प्रतिशत है। इसमें उल्टा लिख गया है, शहरी जनसंख्या जो है वो बाईस दशमलव दो सात प्रतिशत है और ग्रामीण जनसंख्या जो है वो सतहत्तर दशमलव तीन प्रतिशत है। ग्रामीण जनसंख्या सतहत्तर दशमलव सात तीन प्रतिशत और शहरी जनसंख्या बाईस दशमलव दो सात प्रतिशत। उत्तर प्रदेश की जनगणना 2011। सर्वाधिक जनसंख्या वाला जिला कौन है? इलाहाबाद, उनसठ लाख जनसंख्या है यहाँ की। सबसे कम जनसंख्या वाला जिला जो है वो महोबा है, आठ दशमलव सात पाँच लाख जनसंख्या है यहाँ की। सबसे ज़्यादा साक्षर जिला कौन सा है? गौतम बुद्ध नगर है, अस्सी दशमलव एक दो। सबसे ज़्यादा जनसंख्या वृद्धि दर वाला राज जिला कौन सा है? बहराइच 46.48 परसेंट। सबसे कम साक्षर जिला कौन है? श्रावस्ती है 46.74 परसेंट। सबसे कम जनसंख्या वृद्धि दर वाला जिला कौन सा है? श्रावस्ती है 5.02 परसेंट। अगला है टॉपिक उत्तर प्रदेश की अर्थव्यवस्था। सकल घरेलू उत्पाद में रैंकिंग कितनी है? चार है। वृद्धि दर कितनी है? आठ प्रतिशत है। जीडीपी क्षेत्र कृषि 25 परसेंट, उद्योग 24 परसेंट और सेवा जो है वो 51 परसेंट। प्रति व्यक्ति आय कितनी है? 1200 डॉलर। मानव विकास सूचकांक में स्थान कौन सा है? पच्चीसवां स्थान है। उत्तर प्रदेश की कृषि के बारे में बात कर लेते हैं। गंगा यमुना की उपजाऊ भूमि के कारण उत्तर प्रदेश भारत में सर्वाधिक अन्न का उत्पादन करता है। उत्तर प्रदेश की कुल जनसंख्या का लगभग पैंसठ प्रतिशत कृषि क्षेत्र में लगी हुई है। उत्तर प्रदेश में गेहूँ, धान, दालें, आलू और तिलहन आदि की फ़सलें उगाई जाती हैं। उत्तर प्रदेश गेहूँ, गन्ना, आलू, आम के उत्पादन में प्रथम स्थान रखता है। किस किसमें? गेहूँ, गन्ना, आलू, आम के उत्पादन में प्रथम स्थान रखता है। चावल और सब्ज़ी के उत्पादन में उत्तर प्रदेश बंगाल के बाद द्वितीय स्थान पर है। अगला टॉपिक है उत्तर प्रदेश के स्मारक, कुछ देख लेते हैं। ताजमहल। ताजमहल किसने बनवाया था? शाहजहां ने। कहाँ स्थित है? आगरा में स्थित है ये ताजमहल। बुलंद दरवाजा कहाँ पर स्थित है? फतेहपुर सीकरी में स्थित है। किसने बनवाया था? अकबर ने। बड़ा इमामबाड़ा कहाँ स्थित है? लखनऊ में स्थित है। किसने बनाया था? आसफ आसफुद्दौला ने बनवाया था। बड़ा इमामबाड़ा लखनऊ में स्थित है। आसफुद्दौला ने बनवाया था इसे। झांसी का किला झांसी राजा वीर सिंह देव ने बनवाया था। अब उत्तर प्रदेश के राष्ट्रीय पार्क देख लेते हैं। राष्ट्रीय पार्क कौन सा है उत्तर प्रदेश का? दुधवा 1977 में ये बना था। सबसे प्राचीन राष्ट्रीय पार्क है ये। यूनेस्को स्मारक भी है। यूनेस्को स्मारक जो है वो कौन कौन से हैं? आगरा का किला है। आगरा का किला कब शामिल हुआ था? उन्नीस सौ तिरासी में। फतेहपुर सीकरी को कब शामिल किया गया था? उन्नीस सौ छियासी में। ताजमहल को कब शामिल किया गया था? उन्नीस सौ तिरासी में। ये यूनेस्को स्मारक में शामिल है। अब उत्तर प्रदेश की जनजाति देख लेते हैं। प्रमुख जनजातियाँ कौन सी हैं? चेरो, बुक्सा, थारू, राजी, जौनसारी आदि ये प्रमुख जनजातियाँ हैं। सबसे बड़ी जनजाति कौन सी है? थारू। कहाँ मिलती है? ये गोरखपुर, महाराजगंज और लखीमपुर खीरी में। सबसे छोटी जनजाति कौन है? बनरावत। सबसे ज़्यादा जनसंख्या कहाँ है जनजातियों की? सोनभद्र में। और सबसे कम जनसंख्या जो है जनजातियों की कहाँ है? वो बागपत में है।
प्रसिद्ध जिला देख लेते हैं। लकड़ी के खिलौने कहाँ, किस जिले में प्रसिद्ध है? बनारस, वाराणसी और मेरठ में। लकड़ी के खिलौने जो हैं वो वाराणसी और मेरठ में बनते हैं, उसके लिए प्रसिद्ध है। पीतल की मूर्ति जो है वो मथुरा में है। दिया सलाई उद्योग बरेली, रबड़ उद्योग गाजियाबाद, ताला अलीगढ़, चमड़ा कानपुर, कागज सहारनपुर, IT city Noida, खेल का सामान मेरठ, कांच उद्योग फिरोजाबाद। तो ये सारे जिले जो हैं इन सब चीज़ों के लिए प्रसिद्ध हैं। प्रमुख खनिज कौन कौन से हैं उत्तर प्रदेश के? चूना पत्थर मिर्जापुर एवं सोनभद्र, डोलोमाइट बांदा मिर्जापुर सोनभद्र, जिप्सम झांसी और हमीरपुर, यूरोनियम यूरेनियम ललितपुर, कोयला सोनभद्र। चूना पत्थर कहाँ कहाँ मिलता है? मिर्जापुर और सोनभद्र में। डोलोमाइट बांदा मिर्जापुर सोनभद्र में, जिप्सम झांसी और हमीरपुर में, यूरेनियम ललितपुर में, कोयला सोनभद्र में। अगर आपको डेली करंट अफेयर्स, डेली प्रतिदिन के जो महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स हैं वो आपको हमारे चैनल के माध्यम से उपलब्ध कराए जाते हैं, तो आप हमारे चैनल से जुड़ के चैनल को सब्सक्राइब करके डेली सुबह प्रतिदिन सात से आठ के बीच में उस दिन के जितने भी महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स होते हैं वो सब प्राप्त कर सकते हैं। साइंस के पीडीएफ है, साइंस की फुल क्लास है, वो आप प्राप्त कर सकते हैं। पूरा जीके जीएस है। बाकी लेटेस्ट अपडेट जो होती है प्रतियोगी परीक्षाओं के बारे में वो भी हमारे चैनल के माध्यम से आपको उपलब्ध कराई जाती हैं। तो आप हमारे चैनल से जुड़ें और चैनल और अपनी तैयारी को आसान बनाएं। अगर वीडियो अंत तक देखें, वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। आगे देखते हैं अन्य पर, अन्य परीक्षा उपयोगी तथ्य हैं, कुछ important facts हैं जो परीक्षा के लिए महत्वपूर्ण हैं, उनको देख लेते हैं। उत्तर प्रदेश में मुख्य रूप से हिंदी, उर्दू और भोजपुरी भाषाएं बोली जाती हैं। उत्तर प्रदेश में दो अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे हैं। पहला है चौधरी चरण सिंह अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा लखनऊ में, दूसरा है लाल बहादुर शास्त्री अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा वाराणसी। उत्तर प्रदेश के रायबरेली जिले में रेलवे कोच फैक्ट्री की स्थापना की गई है। लखनऊ के मलिहाबाद का दशहरी आम जो है वो प्रसिद्ध है। उत्तर प्रदेश की पहली महिला मुख्यमंत्री कौन थी? सुचेता कृपलानी थी। उत्तर प्रदेश में सिंचाई होती है सबसे ज़्यादा नलकूपों द्वारा, फिर नहरों द्वारा, फिर कुओं द्वारा, फिर तालाबों द्वारा। उत्तर प्रदेश की नकदी फसल कौन सी है? गन्ना है। उत्तर प्रदेश का प्रमुख लोकगीत कौन सा? बिरहा है। यमुना एक्सप्रेस वे का निर्माण नोएडा और आगरा के बीच किया गया है। उत्तर प्रदेश में जैन और बौद्ध दोनों धर्मों का प्रसिद्ध तीर्थ तीर्थ कौशाम्बी में है। भारतीय गंगा गन्ना अनुसंधान संस्थान लखनऊ में स्थित है। यमुना और चंबल नदी इटावा के पास मिलती है। उत्तर प्रदेश के प्रमुख पहले मुख्यमंत्री का नाम गोविंद वल्लभ पंत था। तो इसी तरह के आपको इम्पोर्टेंट्स वीडियो मिलते रहे, इम्पोर्टेंट जो क्वेश्चन है, महत्वपूर्ण प्रश्न है, वो वीडियो के माध्यम से आप तक मैं पहुंचाता रहूं। उसके लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। धन्यवाद मित्रों।